जय माँ दुर्गा। स्वागत है दोस्तों आप सभी को SUBHRA'S KITCHEN में। दोस्तों कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज हम बनाएँगे pan cake यानी छोटी छोटी pitha, जिसको हम vrat k din खा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इसको बनाना। तो इसके लिए हम लेंगे दो कप मूंग की दाल और एक कप sabudana। इसको दोस्तों मैंने दो से तीन घंटे तक भिगो के रखा है। इस तरीके से आप हम मिक्सी का एक जार लेंगे और उसमें मूंग की दाल को धो के पानी सारे उसके छान लेंगे और उसका एक पेस्ट बना लेंगे। सागू के दाने को डालेंगे उसमें फिर से और उसमें डालेंगे हम थोड़ी सी जीरा और इसको हमें इस तरह से पीसना है। देखिए इस तरह से पीसेंगे हम इसको, बारीकी से नहीं पीसना है। इसमें हम डालेंगे सेंधा नमक। Vrat k din हम बना रहे हैं तो इसमें हम डालेंगे सेंधा नमक। ये देखिए अब इसमें हम पिसी हुई sabudana को डाल देंगे मूंग में। थोड़ी सी कड़ी पत्ता डालेंगे इसमें, थोड़ी सी अदरक डालेंगे और ज़्यादा नहीं, बस दो चम्मच ही दही हम इसमें ऐड करेंगे। दोस्तों हम vrat के लिए बना रहे हैं तो एकदम ही सिंपल तरीके से बनाएँगे। थोड़ी सी ब्लैक पेपर पाउडर या काली मिर्च का पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। यहाँ पर हम सेंधा नमक डालेंगे दोस्तों, vrat में खाने के लिए बना रहे हैं इसलिए। अब ये सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। ये देखिए अब हम एक तवा लेंगे, उसमें थोड़ी सी तेल लेंगे। अब जब तेल गर्म हो जाए तो हमारे जो बैटर है उसको हम इस तरीके से, ये देखिए चम्मच से फैला लेंगे, पतला पतला कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से सारे pitha और जो pan cake है इसको हम इस तरह से तवे में डाल देंगे एक एक करके। दोनों साइड से ही हम इसको एकदम सुनहरे होने तक सेकेंगे इस तरीके से। ये देखिए एक साइड हो गया, अब पलट देंगे और दूसरे साइड को भी इस तरह से हम सुनहरे रंग तक होने तक सेक लेंगे। ये बहुत ही टेस्टी बनेगा दोस्तों, ज़रूर ट्राई कीजिए vrat k din। ये बन गया। अब इसको हम निकालेंगे इस तरीके से, सा-, सारे pithe को या pan cake को हम बना देंगे। दोस्तों अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ये रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए vrat k din, बहुत ही टेस्टी लगेगा। इसको आप कोई भी मीठी चीज़ जैसे राबड़ी के साथ खा सकते हैं या दही के साथ भी खा सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, कल मिलेंगे।